आप अपने गाँव में चेक कीजिए कि जल नल योजना सही माने में सही है कि गलत है। ये जनता है, पब्लिक है, सब जानती है।
बिहार विधानसभा के बजट सत्र का आज चौथा दिन है और हमारे साथ आरजेडी के मुख्य प्रवक्ता और विधायक भाई वीरेंद्र जी है। सर, पिछले साल के बजट पर आप लोगों ने सवाल खड़े किया है कि उस पैसे को खर्च नहीं किया गया और उस 20 लाख बढ़ाकर दो लाख सैंतीस हज़ार करोड़ का बजट इस साल कर दिया गया है। क्या गड़बड़ी सामने आई है?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि बजट का आकार केवल आंकड़े में बढ़ाई जा रही है और ये मार्च का महीना चल रहा है और इसी महीने में खर्च कर देना है। और जो आकार था पिछले बार, जो बजट का आकार था, उससे ज़्यादा आकार इस बार बढ़ाया गया है। लेकिन पिछले ही बार का जो बजट का अंठावन हज़ार करोड़ रुपया अभी तक खर्च नहीं हो पाया है, उसको एक से डेढ़ महीना के अंदर में खर्च करना है तो कहीं न कहीं सरकार लूटने पाटने के फेरे में है और जनता के गाड़ी कमाई का पैसा लूटने के फेरे में है। और सरजमीन पर कहीं कोई काम नहीं हो रहा है, चाहे वो सात निश्चित योजना हो, चाहे और नाला नाली गली ये सब जो नल जल योजना है वो नहीं हो पा रहा है और सरकार अपराध पर लगाम नहीं लगा रही है।
नल जल।
कई ऐसे ब्लॉक हैं जहां भवन विहीन है और ब्लॉक दूसरे के भवन में चल रहा है, तो सरकार करना क्या चाहती है? केवल आकार बढ़ाकर जनता का आ, को ये बताना चाहती है कि हम पिछले बार से इतना बढ़ा दिए और सरजमीन पर कोई काम नहीं हो रहा है। जिस सरकार में एक महीने में अंठावन हज़ार करोड़ रुपया खर्च करना है तो फिर अंठावन हज़ार रुपया कैसे एक महीना में खर्च कर पाएंगे?
नल जल पर आप लोगों ने भी सवाल खड़े किए थे, कई भ्रष्टाचार के मामले सामने आए और मुख्यमंत्री इस बार भी बजट में नल जल को शामिल किया और सात निश्चय वन और टू ड्रीम प्रोजेक्ट माना है।
नहीं, असल है कि आप लोग भी पत्रकार हैं, मीडिया बंधु हैं, आप लोग भी गांव-गांव के रहने वाले हैं। आप अपने गांव में चेक कीजिए कि जल नल योजना सही माने में सही है कि गलत है। आपका रोड जो बना था वो भी रोड आ, कट गया है, पाइप बिछाया, लेकिन अभी तक उसकी मरम्मती नहीं हुई। पानी तो जा ही नहीं रहा है, किसी टोटे में पानी नहीं है। तो जल नल योजना लूट का अभिप्राय है और सरकार ऐसे ही योजना बनाकर लूटने का काम करती है।
चार अप्रैल को लास्ट सवाल सर, चार अप्रैल को एमएलसी के चुनाव होंगे, उसमें असर दिखेगा ये सारी गड़बड़ी का?
ये सब गड़बड़ी निश्चित रूप से जनता है। कल हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव ने साफ तौर पर कहा कि जनता है सब जानती है, और आप जो खेला कर रहे हैं और जिस तरह से बयानबाजी आपस में कर रहे हैं और बिहार का विकास नहीं हो पा रहा है, बेरोजगारों को रोजगार आप नहीं दे पा रहे हैं, अपराध पर लगाम नहीं लगा पा रहे हैं और विकास नहीं हो पा रहा है, ये जनता है, पब्लिक है, सब जानती है।
हमारे साथ आरजेडी के मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र थे, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से नल जल योजना में भ्रष्टाचार है और सात निश्चय एक और सात निश्चय दो को भी इस बार के बजट में शामिल किया गया है, लेकिन अंठावन हज़ार करोड़ रुपए पिछले साल के बजट का अभी तक खर्च नहीं किया गया है सरकार के द्वारा और एक महीने के अंदर में इन पैसों को खर्च करना है। इससे आप आकलन लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी जो गड़बड़ी है वो पिछले साल के बिहार के बजट में सामने आई है। और 24 सीटों पर जो चुनाव होने वाले हैं एमएलसी के आने वाले 4 अप्रैल को, उसमें इन सभी चीज़ों का असर देखने को मिलेगा। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ। रमन राय, पटना।